करें हम Heat Equation की, इसे ड्राइव, इस फॉर्मूला ड्राइव कैसे होता है सबसे पहले ये बात कर देते हैं। U T equal to C square U X X, इस टाइप की हमारी Heat Equation होती है। जनरली इसमें हमें ये कंडीशन गिवन होती है U 0 T equal to U L T equal to 0। अब यदि हमें इस इक्वेशन की वैल्यू निकालनी है, हमारा यू किस टाइप का फंक्शन है, एक्स का और टी का, दो टाइप के फंक्शन आ रहे हैं तो एक्स और टी लिख लेंगे। अब हमें you x x निकालना है तो हम यानी कि एक्स के रेस्पेक्ट में दो बार पार्ट से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये एक्स डबल डैश हो जाएगा हमारा, दो बार हो गया। और यदि हमें यू टी निकालना है यहाँ पर तो हम टी के रेस्पेक्ट में एक बार करेंगे तो U T equal to X T dash हो जाएगा ये हमारा। अब इस दोनों वैल्यू को हम यहाँ पे पुट कर देंगे। जैसे हम यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारी ये वैल्यू बनकर आएगी, इसे इक्वल टू हम कोई के कांस्टेंट मान लेंगे। अब के की हम अलग अलग वैल्यू लेंगे, उससे हम फॉर्मूला ड्राइव करेंगे। जैसे के इक्वल टू 0 रखेंगे सबसे पहले, फिर के इक्वल टू लैम्डा स्क्वायर और k equal to minus lambda square. यदि मैं डायरेक्टली सोल्यूशन की बात करूँ तो जैसे आप के इक्वल टू 0 पुट करोगे, ये वाली कंडीशन पुट करोगे तो आपका C1 और C2 जो यहाँ पर बनकर आएगा ये दोनों ही जीरो हो जाएंगे, यानी कि ट्रिपल सोल्यूशन देगा, जीरो सोल्यूशन उसकी कोई वैल्यू होगी नहीं। तो डेरिवेशन के बेस पर आप दिखा सकते हो, पर क्वेश्चनों में आपकी कोई हेल्प नहीं करेगा ये। अब k equal to lambda square की बात करूं मैं, सिमिलरली इसमें भी एक दिक्कत आएगी कि जब भी आप इसका CF part बनाएंगे ई की पावर की फॉर्म में आएगा वो हमारा, इसमें C1 C2 की फॉर्म में आएगा, जीरो वाले में इसकी तरह नहीं आएगा। तो वो भी अगेन क्या होगा, C1 और C2 को जीरो बना देगा और वो आपस में मल्टीप्लाई होंगे जब t के साथ, वो पूरा ही जीरो ट्रिपल सोल्यूशन आ जाएगा, तो उसका भी हमारा फायदा नहीं होगा। तो k equal to minus lambda square ये हमें वैल्यू देगा इसके फॉर्मूले की, तो हम यहाँ पे k equal to minus lambda square put कर लेंगे। जैसे हम k equal to minus lambda square यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारी ये वाली इक्वेशन इसमें बनकर आ जाएगी, ये x के रेस्पेक्ट में, t के रेस्पेक्ट में। इसका क्योंकि राइट हैंड वैल्यू यदि हम इधर ले जाएंगे जीरो बनेगा तो पर्टिकुलर इंटीग्रल तो इसका जीरो ही रहेगा। हम इसका CF निकाल लेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन। तो हम इसका सबसे पहले m की वैल्यू d equal to m रख के m की वैल्यू निकाल ली, इसका CF निकाल लिया। मैं मानता हूँ CF निकालना आप सभी को आता ही होगा। सिमिलरली इसका CF निकाल लिया हमने, इधर ले जाकर ये आया c e की पावर m1x से m1t है, क्योंकि यहाँ पे t आ जाएगा, तो इस ये हमारा इसका सॉल्यूशन आ गया, t और x की वैल्यू आ गई। अब हमारी यहाँ से अब हमारा वैल्यू क्या थी, u equal to x into t, यानी कि x और t की आपस में मल्टीप्लाई करा देंगे। तो जैसे ही हम x और t की आपस में मल्टीप्लाई कराएंगे इसकी और इसकी, तो हम ये कंडीशन भी अप्लाई करेंगे u0t और ult, इसके लिए कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए। तो जैसे हम u0t put करेंगे तो हमारा साइन वाला x की जगह जीरो पुट करेंगे तो पूरा जीरो बन जाएगा, तो इसका कोई मतलब बनता ही नहीं। हम जैसे इसमें अगर रखेंगे तो ये c1 आ जाएगा और ये u0t equal to क्या है, जीरो, यानी कि c1 equal to यहाँ से डायरेक्ट क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब c1 की वैल्यू निकल गई है, सेकंड वैल्यू हम इससे निकालेंगे ult equal to 0 put करके। जैसे हम ult equal to 0 put करेंगे यहाँ पर, तो हमारा यहाँ पर होगा क्या कि हम ult में जैसे हम जीरो पुट करेंगे यहाँ पर इस कंडीशन में, तो हम यहाँ पर c1 तो पहले जीरो हो चुका है, तो हमारा x की जगह l put कर देंगे तो c2 sin lambda l आ जाएगा। अब ये इक्वल टू जीरो बन जाएगा। यदि हम इसे भी इक्वल टू जीरो रख देंगे, क्योंकि हमारी कंडीशन में क्या जीरो गिवन है c, तो हमारा एक पूरा ट्रिवल सॉल्यूशन बन जाएगा, यानी कि c2 का हमारा जीरो होना पॉसिबल नहीं है यहाँ पर। तो c2 का जीरो होना पॉसिबल नहीं है, तो क्या पॉसिबिलिटी है कि हमारा ये साइन वाला पार्ट जीरो हो जाए, क्योंकि c2 zero हो गया तो आपस में मल्टीप्लाई जो हो रही है हमारी यहाँ पर c2 c3 की, ये आपस में जो x और t की मल्टीप्लाई हो रही है, ये पूरा जीरो बन जाएगा, तो इससे भी ट्रिपल सॉल्यूशन आएगा, कुछ फायदा नहीं होगा। तो हम इस वाले साइन लैम्डा एक्स से हम इक्वल टू 0 पुट कर लेंगे C2 की बजाय। जैसे हम इसे इक्वल टू 0 पुट करेंगे तो साइन 0 की वैल्यू क्या होती है, साइन एन पाई, तो इक्वल टू एन पाई से कंपेयर करेंगे तो लैम्डा एक्स, ये हमारी लैम्डा एक्स की जगह एल पुट कर लेंगे, लैम्डा एल इक्वल टू क्या आ जाएगा एन पाई, तो lambda equal to n pi by L आ गया हमारा। अब ये जो लैम्डा की वैल्यू है ये हम यहाँ पे पुट कर लेंगे किसमें, ये जो हमारा एक्स वाला सोल्यूशन आया इस वाले में एक्स वाला सोल्यूशन ये 0 हो जाएगा, ये हमेशा याद रखना, ये टी, तो ये इन दोनों की आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, तो जैसे हम इन दोनों की आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा, और lambda equal to n pi by L put करेंगे किसमें, इसमें, तो हमारा ये वाला सोल्यूशन बन के आ जाएगा इधर वाला, बी एन पे ध्यान ना दें। और ये बी एन क्या है यहाँ पर, या बी एन की जगह हम इसे सी एन पुट कर ले, तो सी एन क्या है हमारा, C1 C2 और C3 constant को क्या है हम एक तरीके से किससे रिप्रेजेंट कर लेते हैं, हम यहाँ पर सी एन से रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमारे इसके कंप्लीट डेरिवेशन की वैल्यू आती है। अब ये सी एन की वैल्यू कैसे आती है ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा। इसकी वैल्यू होती है हाफ रेंज सीरीज होती है हमारी 4 ईयर में भी, उससे ये हमारी इसकी वैल्यू निकल के आती है। फिलहाल हमें इसका कंप्लीट सॉल्यूशन देखना था, तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन इस तरीके से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। आप इस वीडियो को दो बार देखें क्योंकि काफी लेंथी वीडियो है और इसे थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, तो आप इसे कम से कम दो बार जरूर देखें।